पूरे 27 संग में हमारे बोरिली इस्ट और वेस्ट के 27 संग है टोटल उन्होंने आज टक 25,000 कीट का वित्रण किया हुआ है चार लाग के फूड पैकेट्स डेली फूड पैकेट्स जो वित्रित किये गए है यह सब होने के बाद हमारे जो उपनगर के कलेक्टर है बोरिकर साब और यहाँ के अपने कोवीड के SDO है सुदाम परदेशी और हमारे तसीलदार दूत्रे साब है इन्होंने हमें एक अपिल की उन्होंने कहीं से सुना रहेगा की हमारे जएम समाजी सब एक्टिविटीज में काफी आगे चल रही है तो उन्होंने अपिल की किया कि यहाँ पे कोई राशन काड नहीं है ऐसे लोगों को शासन यहाँ पे हैंडिकैप हो चुकी है गोवर्मेंट हैंडीकैप हो चुकि उनको राशन नहीं दे पा रही है क्योंकि उनके पास राशन काड नहीं है तो फिर 27 संग का हमने एक मिटिंग लिया और उसमें नकी किया कि हम लोग को कुछ करना चाहिए तो 27 के 27 संग ने यह अपिल को स्विकार किया और उसके बाद हमने 50,000 फैमिली का जो बजेट दिया था कि तोटल मुंबई में 15 वाड में 50,000 फैमिली आज बंचित है फूट से तो फिर हम लोग ने हमारा जो एरिया है यहां के करीबन 10,000 फैमिली का हम लोग ने उनको आज दो दिन तीन दिन पहले ही हमने स्टार्ट किया है वितरन तो एक 10,000 फैमिली का हम लोग उनको एशुरेंस दे रहे हैं कि 10,000 फैमिली यहां जो हमारे एरियाज की है वो हम पूरी करेंगे यहां से सनमाननी अश्री स्नेहल शाह यहां पर उपस्तित दिलिब भाई यहां पर उपस्तित सभी पदाधिकारियों ने पिछले 50 दिनों से जैसे हमारी दैसर की विधाया मनिशाता ही यहां पर है हमारे बोरियूली के नगर सेवा प्रविण भाई बिना बेन हमारे तवसिल्दार गुत्री जी उपस्तित है वैसे तो मैं सर्वप्रतम श्री बोरियूली 27 जैन संग के सभी पदादेकारियों का मनपुर्वग अभिनिंदन करता हूँ और उनको धन्यवाद देता हूँ कि आप सबने देखा होगा कि इनके बैनर पेज कहीं पर भी आप अगर जैन मंदिर में जाते हो देरासर में जाते हो तो इनकी गोशना होती है कि जयनम जयती शासन इसका मतलब क्या होता है कि जैन धर्म में मानव निर्मित मनुश्य को सहारा देने के लिए जैन धर्म में ये कहा गया है तो आज ये वैश्विक महामारी आने के पश्षाद, करोना संकड आने के पश्षाद, मैं पिछले 40, 45, 50 दिनों से लगातार देखता हूँ, मेरी स्नेहल भाई से लगातार बात होती रहती है, मैं इस मंदिर समाज की समस्कृति को आगे बढ़ाते समय, जैन धर्म की रक्षा करने के साथ साथ समाज के हर छोटे छोटे वर्ग में ऐसे महामारी के समय, जात पाद धर्म के उपर उपते हुए इस अनाज पहुंचाने का जो काम किया है मैं कहता हूँ, बोरियूली, दैसर, कांदियूली से उपर मैं उस दिन मलाड के एक कोने में गया था तो मलाड में मुझे कहा गया कि हमारे घर में अनाज पिछले 40 दिनों से एक बोरियूली में, जामली गली में एक जैन धर्म का एक मंदिर है वहां से आता है, कि यह जो नेटवर्क बनाया है यह नेटवर्क में, जो हम मंदिर में आते हैं पूजा करते हैं, इस पूजा के माद्यम से हम जैन धर्म के माद्यम से हमारी मनुष्य की सेवा करने के लिए मनुष्य के माद्यम से काम करते हैं यह सबसे बड़ी सेवा है जो भगवान के चरणों में इन सभी ने अरपन किये मैं इन सब को मेरा मनपुरवक शुबेच्छा देता हूं राज निती के पार जाते हुए इन लोगों ने मानव धर्म की सेवा करने का जो सच्छा काम क्या है भगवान के चरणों में ये जो सेवा इनोंने अर्पित की है भगवान इनहें लाक लाक शुबेच्छा दे, भगवान इनहे आशिरवद दे और इन्हें लंबी आयू करके मनुष्य की सेवा करने का ये जो धर्मा है जैनव जैती शासनव का उससे आगे लेके जाए और विश्व में ये जो सिवा है वो करते रहे ऐसी मैं शुबेच्छा देता हूँ आप सबको मेरे दरब से जए जए